नवस्कार मैं हूल भाउनो शर्मा और आप देख रहे हैं खास प्रोग्राम रतन टाटा एक ऐसा नाम है जिसके बारे में कुछ बताने की जरुरत नहीं है इन्हें कई लोग अपनी प्रेणा मांगते हैं इनकी पर्सनल लाइफ के बारे में वैसे कम ही बात की जाती है लेकिन एक सवाल जरूर लोगों के मन में आता है कितनी सफलता हासल करने वाले इस दिगज ने आखिर शादी क्यों नहीं की इसका जवाब कुद रतन टाटा ने एक इंटर्व्यू के दौरान दिया था और अपनी लव लाइफ के वारे में भी खुल कर बताया था रतन टाटा ने इंटर्व्यू में बताया था कि प्यार के मामले में वे सबसे ज़्यादा तब सीरियस थे जब वे अमेरिका में रह रहे थे बात इतनी ज़्यादा गंबीर थी कि दोरों शादी तक करना चाहते थे हाला कि रतन का भरत आने का फैसला रिष्टे पर भरी पड़ गया टाटा ने बताया कि वे देश वापस लोटना चाहते थे लेकिन उनकी साथी को अमेरिका में ही रहना था इस वज़े से उनका साथ चुड़ गया ऐसा नहीं है कि रतन टाटा को सिर्फ एक ही बार प्यार हुआ हो वे अपनी लाइफ में चार बार सीरियस रिलेशन्शिप में रह चुके हैं इन सभी में रहते हुए उन्होंने शादी के बारे में भी सोचा लेकिन किसी ना किसी वज़े से बाट तूरती चली गई इसके बाद उन्होंने काम पर फोकस करना शुरू कर दिया रतन टाटा ने कहा था कि शायद ये अच्छा ही हुआ कि वे सिंगल ही रहे क्योंकि अगर वे विभा कर लेते तो शायद हाला काफी जटिल बन सकते थे हलाकि रतन टाटा अकेली नहीं है जिन्होंने पूरी लाइफ सिंगल ही रहने का फैसला लिया हो फिलाल के इस प्रोग्राम वे बसेता हैं देखते रहे हैं आवास लिया डियोस